नमस्कार किसान भाइयों, Malwa Kisan चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई अफीम नीति में संशोधन को लेकर भारतीय किसान संघ ने ज्ञापन सौंपा है और अपनी प्रमुख मांगे रखी हैं। क्या क्या प्रमुख मांगे रखी हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। किसान भाइयों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को उन सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिएगा जो इस तरीके की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। किसान भाइयों, हम जो ये वीडियो बना रहे हैं ये न्यूज़पेपर की कटिंग का है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गाँव हैं जहाँ पर न्यूज़पेपर नहीं जाता है और किसानों को जानकारी नहीं होती है, उसलिए किसानों की हित में हम ये वीडियो बना रहे हैं न्यूज़पेपर की कटिंग का। तो चलिए हम देख लेते हैं पूरी जानकारी को। भारतीय किसान संघ ने ज्ञापन सौंप कर की है मांग, afim niti में संशोधन के साथ किसानों की समस्या करे दूर। स्वदेश समाचार न्यूज़पेपर है, ये मंदसौर का है, इसमें लिखा हुआ है भारतीय किसान संघ के राष्ट्रीय आह्वान के तहत भारतीय किसान संघ मालवा प्रांत जिला मंदसौर द्वारा केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण के नाम एक ज्ञापन सुशासन भवन में नई afim niti 2024-25 में संशोधन सहित आगामी वर्षों में अफीम किसानों की विभिन्न समस्याओं के समाधान तथा मंदसौर जिले के किसानों की समस्याओं को लेकर ज्ञापन जिला कलेक्टर प्रतिनिधि अपर कलेक्टर स्वाति तिवारी को दिया गया। ज्ञापन के पूर्व भारतीय किसान संघ के जिला अध्यक्ष बद्रीलाल पाटीदार देहरी के नेतृत्व में मंदसौर व गरोड जिले से आए किसान एसपी कार्यालय के सामने एकत्र हुए, जहां से रैली के रूप में सुशासन भवन पहुंचे। रैली मार्ग में किसानों ने अपनी मांग के समर्थन में नारेबाजी की। ज्ञापन में कहा गया है कि भारत सरकार की ओर से हाल ही में नई अफीम नीति घोषित की गई है, जिसमें कुछ प्रावधान सरकार की ओर से पाँच वर्ष हेतु किसानों को जारी पट्टे के विरोधाभासी हैं। वहीं भारतीय किसान संघ की मांग व सुझाव पर पूर्व में बनी सहमति के बिंदु भी हाल ही में जारी नई अफीम नीति में शामिल नहीं हुए। अतः नई अफीम नीति 2024-25 में संशोधन सहित विभिन्न समस्याओं को सकारात्मक समाधान कर राहत दिलाई जाए। सीपीएस पद्धति के पट्टे जो पहले दिए गए वो पाँच वर्ष के लिए दिए गए थे, जिससे जिससे किसानों के एडवांस में पाँच वर्ष की फीस भी जमा करवाई गई थी। में जारी वर्ष 2024-25 की नई अफीम नीति में सड़सठ पॉइंट पाँच किलोग्राम प्रति दस आरी से कम डोडा देने वाले किसानों को पट्टे को रोकने कतई ठीक नहीं है। अतः afim niti में संशोधन कर पूर्व में जारी सभी पट्टे बहाल कराए जाए। सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पचानवे छियानवे से वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे इक्यानवे तक 25 की औसत और पट्टे जारी किए थे, जबकि उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे तथा वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे पिचानवे के ऑनलाइन अफीम पट्टे ऑनलाइन थे। इन्हीं इन्हें भी जारी किया जाना था। अतः वर्ष उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे तक अफीम लाइसेंस को शून्य औसत या छपी लिस्ट के आधार पर जारी करवाया जाए। केंद्रीय वित्त मंत्री के साथ तीन वर्ष पूर्व भारतीय किसान संघ के दिल्ली में afim niti से संबंधित जो वार्ता हुई थी उसमें उनके द्वारा संगठित प्रतिनिधि मंडल को अफीम किसानों की मांगों और सुझावों पर आश्वासन किया था कि आने वाले तीन वर्ष में, में पुराने रुके हुए अथवा कटे हुए सभी पट्टे किसानों को रोजगार हेतु बहाल किए कर दिए जाएंगे। लेकिन अभी तक 1990 से रुके और कटे सभी किसानों के पट्टे बहाल नहीं हो पाए। ऐसे में सभी रुके हुए कटे हुए एवं पट्टे जीरो औसत पर बहाल कराए जाए। पूर्व में चली आ रही afim niti जिसमें किसानों को दो प्लॉट में बुआई चिराई वाले पट्टे जारी किए जाते थे, लेकिन गत वर्ष जारी afim niti में किसानों को एक ही लोट में बुआई की अनुमति के पट्टे जारी करने शुरू किए गए, जिसमें इस बार भी बदलाव नहीं हुआ है। ज्ञापन में कहा गया कि समय सीमा में अगर किसानों की समस्या के समाधान नहीं हुआ तो संगठन स्तर पर चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। यानी कि किसान भाइयों, जो भी भारतीय किसान संघ ने जो ज्ञापन सौंपा है वित्त कलेक्टर को, तो इसमें किसानों की प्रमुख मांगे जो रखी गई थी उसमें यह है कि एक तो सड़सठ पॉइंट पाँच किलोग्राम प्रति दस आरी से कम डोडे जो देने वाले किसान थे उनके पट्टे रोक दिए गए, उन्हें भी पट्टे दिए जाए, क्योंकि पुरानी जो afim niti थी उसमें लगातार सीपीएस पद्धति के तहत पाँच वर्ष तक अफीम के पट्टे जारी करने की उसमें नीति में प्रावधान था। उसके बाद उन्नीस सौ पचानवे छियानवे से जो भी पट्टे कटे थे पच्चीस के औसत पे पट्टे जारी किए जाए और जो पुराने पट्टे थे कटे हुए थे उन पट्टों को भी उन्नीस सौ नब्बे के बाद में भी जो पट्टे किसी कारण से या किसी वजह से कट गए थे उन पट्टों को भी जारी करने के प्रमुख मांगे भारतीय किसान संघ ने रखी हैं वो अपर कलेक्टर स्वाति तिवारी जी के सामने और ज्ञापन सौंपा है। तो किसान भाइयों, हम उम्मीद करते हैं कि हमने जो आपको इस वीडियो में न्यूज़पेपर की कटिंग के बारे में जो जानकारी बताई है अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। और किसान भाइयों, यदि आपको हमारी सेवा पसंद आती है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिएगा। और किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।